फ्रेंड्स, मैं लेकर आई हूँ आज आलू गोभी मटर की यूनिक रेसिपी। चलिए शुरू करते हैं इसको। यह हमने एक किलो गोभी लिया है, इसको काट लिया है और ये आधी किलो हमने आलू लिए हैं, इनको भी बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है। ये हमने कुछ मसाले लिए हैं, जब हम डालेंगे तो आपको बताएँगे कौन कौन से हमें डालने हैं। और ये हमने मीडियम साइज़ की प्याज को पीस लिया है और एक टमाटर मीडियम साइज़ का ही पीस लिया है और ये हमने आधी कटोरी मटर लिया है। चलिए अब चलते हैं अपने गैस की तरफ। हमने कढ़ाई में तेल डाल लिया है, बड़ा चम्मच, और ज़ीरा, काली मिर्च डाल दी है और एक बड़ी इलायची और प्याज को डाल दिया है। इसको डालकर हम अच्छे से भूनेंगे। इतना भूनेंगे इसका कलर चेंज नहीं हो। ये हमारी इसका मॉइस्चर सूख चुका है। अब इसमें डालेंगे हम अपने मटर। मटर डालकर इसको भी हम भूनेंगे, क्योंकि हमने मटर को पहले नहीं डाला था। आप पहले भी डाल सकते हैं और बाद में भी आप प्याज के साथ भी इसको भून सकते हैं। ये हमारी मटर भुन चुकी है, फ्राई हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर पेस्ट जो हमने बनाया था, टमाटर को पीसा था। अब इसको डालकर हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम पानी डाल देंगे मसाला भुनने के लिए। अब इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, छोटी एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, छोटी छोटी चम्मच से लिया है हमने। और ये हमने लिया है सब्जी मसाला दो चम्मच। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच कलर के लिए, इससे बहुत अच्छा कलर आता है हमारी गोभी का कलर बहुत अच्छा हो जाएगा, रेड स्पाइसी, क्योंकि हम स्पाइसी बना रहे हैं gobhi aloo matar की सब्ज़ी। अब इसको हम अच्छे से भून लेंगे। ये हमारे मसाले ने अब तेल छोड़ चुका है और भुन चुका है ये मसाला, इसका मतलब है। अब इसमें हम डाल देंगे अपनी गोभी। गोभी को अच्छे से हम मसाले में मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम अपने आलू भी मिक्स कर देंगे, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे।
आलू मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। एक चम्मच नमक डाला है हमने। आप अपनी सब्ज़ी के अकॉर्डिंग डालिए, आपको कितनी सब्ज़ी और कितना नमक डालना है। ये मैंने डाल दिया है पानी। एक गिलास से कुछ कम डाला है और इसमें लगभग एक ही गिलास पानी लगेगा और डालना है हमें। कम लग रहा है इसमें पानी। आलू और गोभी को हमें गलाना है, उतना पानी इसमें डालना है। थोड़ा पानी हमने और डाल दिया है जो गिलास में बचा था, हमारे इसमें एक गिलास पानी जा चुका है। अब इसको हम पहले हाई फ्लेम पे पकाएँगे, फिर हम इसे लो टू मीडियम पे कर देंगे। जब इसका आधा पानी हो जाएगा तो अब इसको ढककर पकाएँगे हम। देखिए हम लगभग आधा पक चुका है ये, आधी स्टेज तक। अब इसे थोड़ा पानी बचा है इसमें। अब इसे हम पकाएँगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। इस तरह से सब्ज़ी बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आता है और बनाने का बिल्कुल सिंपल तरीका है। अब इसमें हम डालेंगे घी दो चम्मच, क्योंकि घी से बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आता है और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। ये हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है gobhi aloo matar की। कैसी खिली खिली बनी है। अब इस आलू को हम चेक कर लेंगे गले हैं कि नहीं। परफेक्टली हमारे आलू भी गल चुके हैं और गोभी भी गल चुकी है। अब इसमें डाल लेंगे हम धनिया। धनिया को हमने पहले काट लिया था, उसको डाल दिया, इसको मिक्स कर देंगे। ये हमारी गाजर आलू मटर की सूखी सब्ज़ी तैयार है। चलिए अब इसको निकाल लेंगे हम अपने बाउल में खाने के लिए। कलर कितना अच्छा आया है इसका। आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यह हमारी रेसिपी तैयार है। फ्रेंड्स, हमारे बनाने का तरीका आपको कैसा लगा और हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको और वीडियो के जल्दी नोटिफिकेशन मिले। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।